Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं 2in1 mask बनाना मैं बताऊंगी। तो देखिए, उसके लिए मैं कपड़ा भी ली हूँ, दो तरह का मैं कपड़ा ली हूँ। नीचे प्लेन है और ऊपर मैं प्रिंटेड रखी हूँ। आप चाहें तो प्लेन भी दो कलर का ले सकते हैं या प्रिंटेड भी दो कलर का ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं पेपर पे कटिंग करके बताऊंगी। लार्ज साइज, मीडियम साइज और स्मॉल साइज, तीनों साइज की कटिंग मैं पेपर पे बताऊंगी और कपड़े पे मैं सिर्फ स्टिचिंग करना मैं बताऊंगी। तो देखिए, उसके लिए मैं दो पीस में मैं पेपर भी ली हूँ। सबसे पहले मैं इसका मेजरमेंट बता रही हूँ। इसकी चौड़ाई है 11 इंच और इसकी लंबाई है 7 इंच। एक तरफ से 7 इंच है और एक तरफ से 11 इंच है। तो दोनों को एक साथ बराबर में रखते हुए बीच से पहले फोल्ड कर लेना है। देखिए, सेंटर से फोल्ड करने के बाद एक बार और हम फोल्ड करेंगे, यानी कि जो पेपर है उसको हम 4 लेयर में फोल्ड कर लेंगे। देखिए, इस तरह से मैं एक बार खोल के दिखा रही हूँ। पहले सेंटर से फोल्ड करके फिर एक बार और सेंटर से फोल्ड करना है, तो ये 4 लेयर में हो जाएगा। अब देखिए, ये जो ओपन वाला साइड है उस कॉर्नर से 1.5 इंच पर हम एक निशान लगा लेंगे, ठीक है, इस तरह से। और फिर दूसरे कॉर्नर से जो फोल्ड वाला साइड है उधर से भी 1.5 इंच पर हम निशान लगा लेंगे। दो निशान लगाना है। तो जो ओपन वाला साइड है वहां से हम बाहर की तरफ राउंड में घुमाएंगे और जो बंद वाला साइड था यानी कि फोल्ड वाला, उधर से हम अंदर के साइड राउंड में घुमाते हुए हम निशान बना लेंगे। देखिए, इस तरह से इधर से मैं बाहर के साइड में राउंड में घुमाते हुए मैं निशान बनाई हूँ और इधर वाला मैं अंदर के साइड में राउंड में घुमाते हुए मैं निशान बनाई हूँ। और सेम उसी निशान पे कटिंग कर लेना है। देखिए, इस तरह से कटिंग करने के बाद ये बीच से ज्वाइंट है तो इसको अब हम अलग-अलग कर लेंगे। इस तरह से देखिए, ये अलग-अलग हो गया है। अब ये 4 पीस में कट हो गया है। देखिए इस तरह से इसमें से हम एक पीस हटा दे रहे हैं और देखिए ये जो 3 पीस बचा है इसमें मैं इसका साइज में बता रही हूँ। तो जो कटिंग किया हुआ है ये है लार्ज साइज। अब देखिए, अब हम इस, इसी से हम मीडियम साइज और स्मॉल साइज बनाना बताएंगे। तो देखिए मीडियम साइज अब कैसे बनाना है। इधर से हाफ इंच इतना हम अंदर के साइड एक निशान लगा लेंगे और साइड से देखिए यहाँ से 2 पॉइंट बस निशान लगाना है। जो इंची टेप में सिर्फ 2 लाइनें बनी रहती है उतना ही निशान लगाना है। नीचे से हाफ इंच और साइड से 2 पॉइंट इंच, ठीक है। तो ये हो जाएगा और उसी निशान पे कटिंग कर देंगे तो ये हो जाएगा मीडियम साइज। अब स्मॉल साइज के लिए देखिए नीचे से 1 इंच पर निशान लगा लेंगे स्मॉल साइज के लिए और साइड से हाफ इंच पर निशान लगाएंगे और फिर निशान को ऐसे मिला लेना है। देखिए साइड से मैं हाफ इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ। अब फिर इसको इसी निशान पे कटिंग कर लेना है।
यानी कि तीनों साइज़ में हाफ हाफ इंच इतना गैप है। तो ये तीन साइज़ का मास्क बन के रेडी हो जाएगा। देखिए यहाँ मैं कटिंग कर ली हूँ, ये लार्ज हो गया, मीडियम और स्मॉल, तीनों साइज़ की कटिंग मैं बता दी हूँ। अब मैं कपड़े पर मैं कटिंग बता रही हूँ। देखिए कपड़े को भी मैं ऐसे फोल्ड करके फिर एक बार और मैं फोल्ड कर रही हूँ और सेम वैसे ही निशान लगाना है जैसे मैं पेपर पर मैं लगाई थी। पहले मैं ओपन वाले साइड से मैं 1.5 इंच पर मैं निशान लगा ले रही हूँ, ओपन वाला जो कॉर्नर है उधर से, और फिर फोल्ड वाले साइड से भी मैं 1.5 इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ। तो जो ओपन है उधर वाला साइड मैं ऐसे गोलाई में बाहर की तरफ शेप दी हूँ और जो फोल्ड वाला है वहाँ से मैं अंदर के तरफ में गोलाई में मैं शेप दी हूँ और उसी निशान पे कटिंग कर लेना है। ये जो मैं कपड़े पर मैं कटिंग कर रही हूँ ये लार्ज साइज ही है, इसका मैं स्टिचिंग बताऊंगी। तो स्टिचिंग सेम रहेगा तीनों का, कटिंग में बस थोड़ा सा अंतर करना है। सिलाई हम सेम ही करेंगे, जैसे मैं लार्ज साइज का बताऊंगी सेम वैसे ही सिलना है तीनों साइज का। तो ये देखिए यहाँ मैं कपड़े पर मैं कटिंग कर ली हूँ, इस तरह से देखिए ये कटिंग हो गई है। अब इसको भी बीच से अलग-अलग कर लेना है, बीच से फोल्ड है तो इसको हम ऐसे कट कर देंगे। अब देखिए ये कट करने के बाद इसको खोलने पर ये ऐसे दिख रहा है। अब इसकी स्टिचिंग कैसे करना है तो ये मैं आपको सिल के मैं दिखा रही हूँ। सेम तीनों साइज का कटिंग हम पेपर पर अलग बताए हैं, लेकिन स्टिचिंग तीनों का सेम ही करना है। देखिए दोनों को एक के ऊपर एक रखते हुए सबसे पहले ये राउंड वाला जो सिलाई है इसको हम हाफ इंच इतना मार्जिन रखते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ वैसे सिलाई लगा लेना है। और सिलाई लगाने के बाद छोटा-छोटा कट लगा लेंगे। और यहाँ ऊपर से भी हम सिलाई लगा सकते हैं, इसमें मैं नहीं लगा रही हूँ, आप चाहें तो ऊपर से सिलाई लगा सकते हैं। फिर दूसरे वाले भी पीस में हम ऐसे ही करेंगे, इसमें भी मैं कट लगा रही हूँ। और इसमें देखिए यहाँ मैं सिलाई लगा के मैं आपको दिखा रही हूँ, एक पार्ट में मैं सिलाई लगा रही हूँ, आप दोनों पार्ट में भी लगा सकते हैं। देखिए कपड़े को अच्छे से ऐसे हाथ से प्रेस करते हुए नाखून से, और फिर हम उसके ऊपर हम एकदम बीच सेंटर में हम सिलाई लगाएंगे। देखिए यहाँ मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब सिलाई लगाने के बाद दोनों को एक बराबर मिलाते हुए रखना है और फिर किनारे किनारे सिलाई हम लगा लेंगे। हाफ इंच इतना मार्जिन कपड़ा हम किनारे में ही रखेंगे। ऐसे देखिए यहाँ तक सिलाई लगा लेना है। फिर दूसरे वाले साइड भी वैसे ही सिलाई लगाना है, सेम जैसे मैं अभी इस साइड में लगाई हूँ। कपड़े को बराबर में मिलाते हुए ही रखना है।
देखिए, ऐसे मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब यहाँ भी दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा हम कट लगा लेंगे। कट लगाते टाइम ध्यान देना है कि सिलाई ना कटे। और फिर हम इसको पलटकर अब सीधा करेंगे। पलटकर सीधा करने के बाद इस पर हम प्रेस कर लेंगे ताकि इसकी फिनिशिंग अच्छी दिखे। और जब हम प्रेस करेंगे तो देखिए, यहाँ किनारे से मैं हाफ इंच इतना अंदर मैं कपड़ा फोल्ड कर दी हूँ दोनों साइड से। अब इसमें लास्टिक लगाएंगे तो लास्टिक मैं लार्ज साइज़ के लिए मैं ली हूँ सेवन इंच, आप वन वन इंच माइनस कर देंगे मीडियम साइज़ के लिए और फिर उससे भी वन इंच माइनस करना है स्मॉल साइज़ के लिए। और लास्टिक को हाफ इंच अंदर के साइड ऐसे देखिए दोनों साइड अंदर के साइड डालते हुए अब हम सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई देखिए कैसे लगाना है, यहाँ ऊपर भी सिलाई को पक्का करना है यानी कि डबल सिलाई कर लेना है। फिर नीचे वाले साइड भी हम सिलाई को पक्का कर लेंगे। फिर दूसरे साइड भी ऐसे ही सिलाई लगा लेना है। सिलाई डबल ही करना है, नहीं तो फिर सिलाई खुल जाएगा तो फिर लास्टिक अपना निकल जाएगा। तो यहाँ डबल सिलाई कर लेना है दोनों साइड। ये देखिए यहाँ मैं लास्टिक भी मैं अटैच कर ली हूँ। अब ये मास्क बन के रेडी है। इस मास्क को हम दोनों साइड से पहन सकते हैं, देखिए इधर से भी और इधर से भी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.